Samudragupta is not the Napoleon of India. हमने ऐसा क्यों कहा? अभी Nepolean एक फिल्म आई है देखिए, जिसमें वॉकिंग फिनिश जो है Nepolean किरदार निभाते हुए दिखेंगे। Nepolean, इसके बारे में बहुत लोग जानते हैं क्योंकि विदेशी इतिहास को सभी लोग पढ़ते ही हैं ना। तो Nepolean जो कि फ्रांस का शासक हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे से लेकर अठारह सौ चौदह या बारह तक उसका जो है शासनकाल इस प्रकार से रहा था फ्रांस में। तो इसके बारे में कहा जाता है कि एक मिलिट्री जनरल था, ये जो हाईएस्ट कमांडर था, अर्थात ये जो है अच्छा सेना का संचालन कर सकता था, ये युद्ध पद्धति इसकी बहुत ही अच्छा थी, इसीलिए ये जो है ये बहुत जल्दी जो शासक बन जाता है और ये प्रसिद्धि प्राप्त कर लेता है। तो इसका जो तुलना किया जाता है हमारे दिग्विजय समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त जो कि चौथी पाँचवीं शताब्दी में जो है गुप्त वंश के सबसे चक्रवर्ती सम्राट हुए, जिन्होंने जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ के, जिन्होंने राजसूय यज्ञ के, जिन्होंने जो है पूरे भारत में जो अखंड भारत का निर्माण फिर से किया। जो सारे राजा उनके अधीन थे या फिर उन्होंने सभी भागों को जीत के जो है किसी न किसी प्रकार से फिर से अखंड भारत की स्थापना की थी। तो ऐसे जो है वीणा वादक, ऐसे सभी प्रकार से संपूर्ण शासक कहे जाने वाले समुद्रगुप्त जो है इनकी तुलना की जाती है Nepolean से। और समुद्रगुप्त को क्या कहा जाता है? Nepolean of India. अर्थात Nepolean कब हुआ है? वो सत्रह सौ निन्यानवे से लेकर अठारह सौ बारह चौदह तक उसका शासनकाल होता है। अर्थात वो जो है अट्ठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में कहाँ जाके फ्रांस में होता है। और Nepolean से किसकी तुलना की जा रही है? दिग्विजयी समुद्रगुप्त से, जिन जो कब होते हैं? चौथी पाँचवीं शताब्दी में, वो भी स्वर्ण काल। गुप्त काल को क्या कहता है? Bharat का स्वर्णिम काल। तो स्वर्ण काल में जो राजा हुआ है, जो सबसे चक्रवर्ती सम्राट, उसकी तुलना आप एक तुच्छ Nepolean से करते हैं। और दिग्विजय समुद्रगुप्त की अगर बात कर लें तो दिग्विजय समुद्रगुप्त कहा जाता है। अर्थात दिग्विजय अर्थात वो कभी भी एक भी युद्ध में अपने जीवन काल में नहीं हारे। उन्होंने सौ से अधिक युद्ध किए, लेकिन वो कभी भी एक भी युद्ध में पराजित नहीं हुए। और Nepolean की बात करें तो वो रूस में जाके हारता है, ब्रिटिशर से हारता है जाके, उसने कई सारे युद्ध में पराजय को उसको सामना करना पड़ा। भले वो मिलिट्री जनरल होगा, भले वो जो है अच्छा कमांडर होगा, लेकिन फिर भी दिग्विजय समुद्रगुप्त जैसे महानतम चक्रवर्ती सम्राट की जो है तुलना एक Nepolean जैसे शासक से करने के बाद ये बिल्कुल भी कहीं से भी समान या फिर जो है उचित साबित सिद्ध नहीं होता, उचित नहीं लगता है कहीं से भी। तो अभी Nepolean पर एक फिल्म आई है जिसमें उसके इतिहास को भी बिगाड़ के दिखा दिया गया, उसमें भी उसको एक लवर बॉय की तरह दिखा दिया गया है, जहाँ वो एक लड़की के कारण ही अपने युद्ध छोड़ के भाग रहे है, लड़की के पीछे पड़ा हुआ है, उसकी पत्नी उसको चीट कर रही है। मतलब वो जो प्रोपेगेंडा आज के भी चलता रहता है कि वो लड़-, वो लड़की उससे साथ खुश नहीं, वो इधर है उधर है, एक लड़की के पीछे पूरा ज़माना पागल। तो इस प्रकार से इसमें भी Nepolean को जो है एक आशिक लवर बॉय की तरह दिखा दिया गया है, जहाँ असल में वो जो है मिलिट्री कैम्पेनर था, उसकी जो है पत्नी से डिवोर्स भी होता है, ये सब सही है, लेकिन बहुत सारी चीज़ों को इसमें जो है घु-, घुमा के दिखा दिया गया है, गलत तरीके से इतिहास के साथ छेड़छाड़ करके दिखा दिया गया है। और Nepolean के ऊपर देखो, वो लोग मूवी वाले लोग हैं जो फ्रांसीसी हैं, वो जो मूवी बना रहे हैं Nepolean के ऊपर। लेकिन हमारे जैसे जो स्वर्णिम काल थे, Bharat का गुप्त का साम्राज्य था, जिसके चक्रवर्ती सम्राट समुद्रगुप्त, उनके बारे में ये लोग सिर्फ Nepolean of India कहना जानते हैं। उनके ऊपर फिल्म बनाने के बाद छोड़िए, उनके बारे में इतिहास में उल्लेख तक नहीं मिलता ठीक से, हम उनके बारे में पता नहीं चलता, क्योंकि अपने आप में इतने महानतम व्यक्तित्व से दिग्विजयी समुद्रगुप्त, जिनके बारे में हम जो है ऐसे ऐसे किताबें, ऐसे ऐसे बुक्स, ऐसे ऐसे सीरियल्स और ऐसे ऐसे हम जो उसमें मूवी बना सकते हैं जो कि ऑस्कर लेवल को टक्कर दे सकते हैं, उससे भी जो ऊपर निकल सकते हैं। लेकिन हमें अपने इतिहास से प्रेम नहीं है, हम अपने इतिहास को ही देखना नहीं चाहते, हम उसके बारे में ही जानना नहीं चाहते। तो कहाँ से भारत फिर से सोने की चिड़िया बनेगा? Bharat का स्वर्ण युग कहने जाने वाला गुप्त साम्राज्य, जिसके इतिहास के बारे में हमें पता नहीं है, तो कहाँ से भारत फिर से सोने की चिड़िया बनेगा?
और ये एक ही बात नहीं कि हमारे इतिहासकारों ने हमारे शासकों को जो है कम आंका है, क्योंकि गुप्त साम्राज्य के सम्राट चक्रवर्ती सम्राट समुद्रगुप्त को तो Nepolean of India कहते हैं, लेकिन महाकवि Kalidasa के सम्राट विक्रमादित्य के नौ रत्नों में से एक थे। महाकवि कवि Kalidasa जिन्होंने शाकुंतलम, मेघदूतम जैसे महान महान ग्रंथ लिखे, कथा रघुवंशम जैसे महान महान ग्रंथ लिखे, उनके बारे में क्या कहा जाता है? शेक्सपियर ऑफ इंडिया। फिर से वही बात, शेक्सपियर कब होता है? चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में कहीं होता है वो। वो उसने कहा था कि व्हाट इज़ द नेम, मतलब नाम में क्या रखा। हम केवल इतना ही जानते हैं शेक्सपियर के बारे में बस, लेकिन फिर भी हम क्या कहते हैं? Kalidas who is the Shakespeare of India. मतलब सोच सकते हैं आप कि Kalidasa इतने महानतम चरित्र व्यक्तित्व महाकवि Kalidasa की तुलना हम करते हैं किससे? शेक्सपियर से। तो सोचिए, ये तो हमारा मूर्खता है, यही तो हमारी संस्कृति को भूलने की सबसे बड़ी बात है कि आज भारतीय परंपरा, भारतीय संस्कृति पिछड़ी हुई दिख रही है कि आज हम जो है गर्व से जो है अपने इतिहास को भी नहीं पढ़ना चाहते हैं। तो वही बात है कि आज के युवाओं को ये देखना चाहिए, आज के युवाओं को ये जानना चाहिए कि हमारे इतिहास में अपने ही हमारे एंसेस्टर्स थे, हमारे ही जो पूर्वज थे, उन्होंने क्या क्या किया है और किस प्रकार से जो है उन्होंने अपना जो है इतिहास में जो है अपना योगदान दिया है, Bharat भूमि को स्वर्णिम राष्ट्र बनाने में, सोने की चिड़िया बनाने में किस प्रकार से उन्होंने योगदान दिया, ये हमें जानना चाहिए। क्योंकि केवल हमें Kalidasa का नाम सुनने से शेक्सपियर ऑफ इंडिया और और Chandragupt मौर्य और समुद्रगुप्त जैसे शासकों का नाम सुनने से, Nepolean of India कहने से, ये ऐसे करने से जो है आप अपने इतिहास को नहीं जानेंगे। ऐसे करने से आपका जो है देश फिर से सोने की चिड़िया नहीं बनेगा। केवल ब्रिटिशों के मानसिक गुलामी से, अंग्रेजों के मानसिक गुलामी से आप जो है अपने देश के विकास नहीं कर सकते। ये केवल गुलामी का जो भाव है वो गुलामी तक ही सीमित रह जाएगा। इसलिए मैकॉले ने जो है विदेश को तोड़ के जो है अंग्रेज़ों की गुलामी जो है Bharat जो है शारीरिक या फिर जो है भौतिक रूप से तो छोड़ा दिया, लेकिन मानसिक रूप से आज भी जो है अंग्रेज़ों के गुलाम आपको लोग देखने को मिल जाएंगे। क्योंकि अंग्रेजी के अंग्रेजी भाषा के प्रति प्रेम और अंग्रेज़ों के प्रति प्रेम जो है लोगों का आज भी देखने को मिल रहा है। बॉलीवुड सबसे बड़ा उदाहरण है। तो ये तो बात रही। इस वीडियो को बनाने का लक्ष्य यही था कि Nepolean की मूवी आई है तो उसी के बारे में हमने हमारे बहुत समय से बात था कि Nepolean of India कहा जाता है दिग्विजय समुद्रगुप्त को। तो आप उनका इतिहास जाके पढ़िए और समझिए कि वो कितने महानतम शासक थे। आप स्वयं तुलना करके देखिए Nepolean और दिग्विजय समुद्रगुप्त का, और वहीं महाकवि Kalidasa को जो शेक्सपियर ऑफ इंडिया कहते हैं उनका भी आप कंपेरिजन करके देखिए कि कौन कितना श्रेष्ठ था। तो इतिहास को अपने आप में पढ़ो, अपने आप में समझो और अपने आप में रिसर्च करो। आप उनके बारे में क्या जानते हैं, आप नहीं जानते तो उनका और रिसर्च कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा आपको इस वीडियो से क्या शिक्षा मिली या फिर आपको वीडियो कैसे लगा। जय श्री राम, हर हर महादेव।